प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दस विज्ञान में जो सेट थ्री एग्जाम जो आपका हुआ है उसको हल करेंगे। आपके बार बार मैसेज करने के बाद तो प्यारे बच्चों देखिए, पहला प्रश्न जो था वो था पेंटेन के समावयव पूछे थे। क्या पूछे थे? पेंटेन के समावयव कितने होते हैं? तो इसका जो आंसर आपका आएगा वो आएगा पेंटेन के समावयव होते हैं तीन। ये सभी ने आपने पढ़ रखा है एन पेंटेन, आइसोपेंटेन, नियोपेंटेन के बारे में, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, डायरेक्टली मैं आंसर बता रहा हूं। आगे है मेंडल जो था, मेंडल के मटर के पौधों पौधों के क्रॉस क्रॉस में दो अलग अलग लक्षणों अलग अलग लक्षणों जब मेंडल ने दूसरा जो प्रयोग किया था उसमें अलग अलग लक्षण लिए थे, आपको याद होंगे। उसने गोल और हरे, झुर्रीदार और पीले, इस तरह से जो बीज लिए थे उसमें प्राप्त संतति का अनुपात पूछा था। तो इसका जो आंसर आएगा आपका आएगा बी ऑप्शन। क्या आएगा? बी ऑप्शन, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक प्राप्त हुआ था। ठीक है, आप चेक कर सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन है ओजोन परत की क्षति के लिए, ओजोन परत जो है, ओजोन परत इसको कौन नुकसान पहुंचा रहा है? इसको नुकसान पहुंचा रहा है C F C S, C F C S. ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बाकी सारे गलत हैं। ठीक है, आगे है प्रश्न नंबर चार, समजातीय श्रेणी के समजात सदस्यों के बीच कितने आणविक द्रव्यमान का अंतर होता है? तो प्यारे बच्चों सी एच टू का अंतर होता है उसमें। तो आपको क्या निकालना था? परमाणु द्रव्यमान का अंतर। तो कार्बन का कितना होता है? कार्बन का होता है बारह, और दो हाइड्रोजन का अंतर है, तो देख लो एक का एक, दो का दो, तो कितना हो गया? चौदह यूनिट का अंतर होता है। कितने का अंतर होता है? चौदह यूनिट का। तो चौदह यूनिट आपके कौन से में दिया हुआ था? ये दिया हुआ था सी ऑप्शन में। कौन से ऑप्शन में? तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ये समजातीय श्रेणी वाला है। ठीक है, समजातीय श्रेणी में यहां लिख देता हूं, पेपर आप सभी के पास होगा, आप अपने उत्तर चेक कर लेना। पांचवा जो है उसमें पूछा है प्रेरित विद्युत धारा, प्रेरित विद्युत धारा तो प्यारे बच्चों, प्रेरित विद्युत धारा जो है वो हम ज्ञात करते हैं फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम से। ओ, ए ऑप्शन आपका सही होगा, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम से, ठीक है। तो आप ये भी पढ़ लेना, प्रेरित विद्युत धारा जब आप पढ़ोगे टॉपिक तो उसमें साफ लिखा हुआ है, और इसको हम किससे ज्ञात कर सकते हैं, प्रश्न नंबर पांच का ए ऑप्शन सही होगा, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम से, ठीक है। आगे है प्रश्न नंबर छह। छह में पूछा था कोई दो अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के नाम, यानी अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के आपको बताने थे उदाहरण, अजैव निम्नीकरणीय। तो प्यारे बच्चों इससे आसान आपका कोई नहीं होगा। प्लास्टिक ले सकते हो, प्लास्टिक, पॉलीथीन, इसके आप उदाहरण लिख सकते थे, ठीक है। ये हो गए अजैव निम्नीकरण, यानी सूक्ष्म जीवों द्वारा ये लंबे समय तक अपघटित नहीं होते। तो प्रश्न नंबर छह का ये आंसर हो जाएगा। सातवां जो है उसमें है ए ऑप्शन में पूछा हुआ है सीधे धारावाही चालक, सीधे धारावाही चालक तार के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र पूछा हुआ है, चुंबकीय क्षेत्र। तो प्यारे बच्चों ये ज्ञात करते हैं दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम से, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम से, अंगुष्ठ नियम से, ठीक है, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम से। बी ऑप्शन जो था उसमें फिर देखो पांचवें वाला ही पूछा हुआ था, मैं दोबारा से इसको नहीं बताऊंगा। प्रेरित विद्युत धारा पूछा हुआ है, प्रेरित विद्युत धारा पूछा हुआ है, तो यहां से इसका आंसर उठा सकते थे आप, यही आएगा फ्लेमिंग का दक्षिण, फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम, हस्त नियम, ठीक है, इस और इसका सेम आएगा। प्रश्न नंबर सात का आपने देखा। प्रश्न नंबर आठ में क्या पूछा हुआ देखो, प्रोपेनेल, प्रोपेनेल। तो प्यारे बच्चों इसमें लास्ट में देखो नेल जुड़ा हुआ है, तो ये किसका होता है, एल्डिहाइड का, एल्डिहाइड आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है, एल्डिहाइड का ये अनुलग्न होता है नेल। आगे है प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या, नौ, इसमें क्या है, एक लंबे पौधे और बौने पौधे के बीच प्राप्त संतति। तो देखो उसमें क्या किया था, ऐसे मेंडल ने क्या किया था, दो लक्षण लेकर के जब क्रॉस कराया तो सारे पौधे कैसे प्राप्त हुए थे, लंबे प्राप्त हुए। तो ये लक्षण बताना था, तो कौन सा लक्षण है लंबा होना, तो प्रभावी है। इसका उत्तर क्या आएगा नौवे का, प्रभावी, बस इतना ही लिखना है। आगे है प्रश्न नंबर दस, दस में क्या है, मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है? तो प्यारे बच्चों, ये मैंने बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाया हुआ है। क्या होता है, एक्स वाई होता है पिता में, ठीक है, और एक्स एक्स होता है माता में। इसके दो युग्मक बनेंगे, एक एक्स वाला बनेगा और एक वाई बन, बनेगा। इसका भी दो युग्मक बनेंगे, ठीक है। जब इसका एक्स इसके एक्स से मिलेगा तो एक्स एक्स बनेगा, ये एक्स इसके एक्स से मिलेगा तो एक्स एक्स। अगर एक्स एक्स आए तो क्या होती है, लड़की, ठीक है। और ये इसका वाई इसके किसी से भी मिल जाए दोनों में से तो क्या होगा, लड़का। अब देखो संभावना कितनी कितनी है, फिफ्टी फिफ्टी संभावना है। पचास प्रतिशत लड़का हो सक होने की संभावना है और पचास प्रतिशत लड़की होने की संभावना है। और लिंग का निर्धारण में योगदान किसका होता है, देखो पिता का होता है, ठीक है। पिता का वाई जो जिसमें जाएगा वो क्या होगा, लड़का होगा। तो लिंग निर्धारण में किसकी भूमिका होती है, पिता की होती है। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह में क्या है, कार्बन के दो गुणधर्म लिखने हैं। कार्बन के दो गुणधर्म, तो ये आपने याद किए होंगे। कार्बन में एक तो चतुस्संयोजकता का गुण पाया जाता है, चतुस्संयोजकता का, इसका वर्णन करना था, और दूसरा श्रृंखलन का गुण पाया जाता है, जिस श्रृंखलन का गुण, इन दोनों का आपको वर्णन करना था। प्रश्न नंबर बारह, इसमें आपको प्रश्न नंबर बारह में मीथेन और CO2 की इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना बनानी तो, तो बिल्कुल आसान है। कार्बन के बाह्य कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार। तो यहां से क्या है, एक हाइड्रोजन से ले लेगा, एक इधर हाइड्रोजन से मिल जाएगा, एक इधर से मिल जाएगा, एक इधर से मिल जाएगा। तो इस हाइड्रोजन का भी पूरा, इसका भी पूरा, इसका भी पूरा और इसका भी पूरा, और इस कार्बन का भी बाह्य कोश पूरा, तो ये बनेगी, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे दिखा सकते हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना नहीं है, ये इसकी संरचना है, ठीक है। आगे कार्बन का अगर हम सीओ कार्बन डाइऑक्साइड का लिखें तो क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड के ऐसे बाह्य कोश में दो दिखाएंगे, इधर ऑक्सीजन से सहयोग करता है, कितने जुड़ते हैं ऑक्सीजन, देखो ऑक्सीजन के बाह्य कोश में छह होते हैं, बाह्य कोश में कितने होते हैं, ओह, इसको मैं दोबारा ही बना देता हूं क्योंकि गलत हो गई अपनी, यहां बनाता हूं। देखो सी, अब दो क्या करेगी, ये ऑक्सीजन के साथ साझा करेगी, तो ऑक्सीजन के बाह्य कोश में कितने होते हैं, छह ही होते हैं, तो दो तो इससे साझा कर लिए। अब यहां ऑक्सीजन है तो दो और दो इधर चार रहेंगे। अब देखो ये इसमें भी गिना जाएगा और ये इसमें भी गिना जाएगा। अब कार्बन के भी पूरे हो गए, देखो चार और चार आठ, तो इसको ऐसे दिखा सकते हैं।
तो ये था। आगे है प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर तेरह। तेरह में जो है प्यारे बच्चों, विद्युत मोटर विद्युत मोटर के बारे में आपको लिखना था। इसका विद्युत मोटर का मूल सिद्धांत लिखना था, कार्यविधि लिखनी थी, इनमें बुरुश का क्या कार्य है, पाँच नंबर का प्रश्न था, ये लिखना था। ये आप अपनी बुक में से देख लेना, बड़ा प्रश्न है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने सही से आंसर किए होंगे। धन्यवाद।